Lok Sabha चुनाव का औपचारिक ऐलान होना भले ही बाकी हो, लेकिन बाकी सभी पार्टियां चुनाव की तैयारी में जुट गई हैं। एक और जहां Tejashwi Yadav ने कल जन विश्वास यात्रा की शुरुआत की और इसी क्रम में शिवहर की जनता को तीन या चार मार्च को पटना आने का न्योता दे दिया है। उन्होंने इस बात को लेकर साफ संकेत दिए हैं कि आने वाले समय में तीन या चार मार्च को राजद की एक विशाल रैली जो है वो पटना के गांधी मैदान में होने जा रही है। दरअसल इसकी सूचना जो इसकी आधिकारिक तारीख जो है वो अभी तय नहीं की गई है, इसकी औपचारिक ऐलान जो है वो अभी तक सामने नहीं आया है। हालांकि आने वाले समय में कुछ दिनों में औपचारिक तारीख जो है वो सामने आ सकती है। तीन या चार मार्च को एक बड़ा विशाल रैली जो है वो पटना के गांधी मैदान में राजद की होने जा रही है और ये आने वाले समय में देखा जा सकता है, क्योंकि शिवहर की जनता को Tejashwi Yadav ने रैली में आने का न्योता दे दिया है और एक बड़ा विशाल रैली पटना के गांधी मैदान में आयोजित किया जाएगा। तो वहीं दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी भी अपने पार्टी के वरीय नेताओं को Bihar आने का कार्यक्रम जो है वो तय कर रही है। पार्टी सूत्रों के माने तो प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह मार्च के पहले सप्ताह में Bihar आएंगे, जबकि इसी महीने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह Bihar आएंगे। इन नेताओं का कार्यक्रम को अब अंतिम रूप दिया जा रहा है। दरअसल जानकारी के अनुसार प्रधानमंत्री मोदी तीन मार्च को Bihar आ सकते हैं। प्रधानमंत्री चंपारण में जनसभा को संबोधित करेंगे। इस दौरान वे केंद्र सरकार की कई योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास भी करेंगे। इससे पहले जनवरी फरवरी के महीने में प्रधानमंत्री दौरे का दो कार्यक्रम स्थगित हो चुका है। अब नई तारीख तीन मार्च सामने आई है। वहीं गृह मंत्री अमित शाह भी पटना आने वाले हैं। वे पांच मार्च को पटना आ रहे हैं। इस दौरान वे भाजपा के कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। वहीं इसी महीने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह Bihar आएंगे। वे दो जनसभा को संबोधित करेंगे। रक्षा मंत्री का Bihar दौरा अट्ठाईस फरवरी को हो सकता है। इस दिन वे सीतामढ़ी, छपरा, मधुबनी या दरभंगा में से किसी दो स्थानों पर जनसभा को संबोधित करेंगे। राजनाथ सिंह के दौरे को लेकर पार्टी के स्तर से तैयारी जो है वो शुरू कर ली गई है। एक दो दिनों में स्थान तय कर इसकी सूचना केंद्रीय नेतृत्व को भेज दी जाएगी। और अब इसी क्रम में उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य भी एक दिन Bihar दौरे पर आ रहे हैं। तेईस फरवरी को शाहाबाद के क्षेत्र में इनकी बड़ी जनसभा जो है वो होने वाली है। और ऐसे में Bihar की जनता को साधने की कोशिश जो है वो भारतीय जनता पार्टी भी अब करनी शुरू कर दी है, क्योंकि आने वाले समय में तीन चार मार्च को एक और जहां रैली होनी है राजद की, तो वहीं दूसरी ओर आने वाले समय प्रधानमंत्री मोदी जो हैं वो भी आने वाले हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आएंगे। प्रधानमंत्री मोदी के तीन मार्च को Bihar आने का कार्यक्रम जो है वो पार्टी के सूत्रों की माने तो है वो जानकारी दी जा रही है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह Bihar आने वाले हैं और ऐसे में अब Bihar की जनता को साधने की कोशिश जो है वो अलग-अलग पार्टियों की ओर से शुरू कर दी गई है। भले ही चुनाव का ऐलान अभी बाकी हो, लेकिन पार्टियों द्वारा रैली का कार्यक्रम जो है वो अब शुरू होने जा रहा है। सभी पार्टियां अब रण क्षेत्र में उतरने वाली है, बिगुल बजने वाली है और अब सारी तैयारी हो चुकी है। ऐसे में आपका क्या मानना है कमेंट सेक्शन में रखिएगा। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए इंडिया टॉप देखते रहें। धन्यवाद।